सबको मेरा प्रणाम है, नमस्कार है। प्यारे बच्चों, बीपीएससी शिक्षक भर्ती 2.0 में CTET Appearing वालों को मौका नहीं दिया गया और सिक्स टू एट में सीटेट पेपर टू पास करना अनिवार्य है। अब हमको ये बताइए कि जो बच्चे इस बार अपीयरिंग में हैं उनका एग्जाम होना है, सीटेट पेपर टू का एग्जाम 21 जनवरी को होना है, 15 दिन बाद रिजल्ट आ जाएगा। और CTET Appearing को मौका मिलना चाहिए, एकदम मिलना चाहिए। पिछले बार भी दिया गया था, इस बार भी मिलना चाहिए। अब देखिए बीएड वालों के साथ कितनी बड़ी विडंबना है कि बीएड वालों को पिछले बार वन टू फाइव में सुप्रीम कोर्ट ने निकाल दिया और इस बार जो बच्चे सीटेट पास नहीं है, लगभग नहीं है रहते हैं, दो से चार परसेंट तो रिजल्ट होता है और वैकेंसी आ नहीं रही थी, रही थी तो बच्चे उतने सीरियस थे भी नहीं कि पहले से पास करके रखते, क्योंकि वैकेंसी पांच साल पर आती है। तो सीटेट जो बच्चे पास नहीं है वो इस बार बहुत ज्यादा कोशिश करके और मेहनत करके पास हो जाएंगे। पिछले बार बीपीएससी ने अपीयरिंग वालों को दिया था मौका, जो सीटेट पास नहीं थे अपीयरिंग वालों को मौका दिया था, इस बार उनको हटा दिया गया। पिछले बार सुप्रीम कोर्ट ने हटा दिया बीएड वालों को वन टू फाइव से, आ इस बार सिक्स टू एट में जो लोग लगभग सीटेट दो से चार परसेंट बच्चे पास होते हैं, इस बार बोर्ड ने हटा दिया। ये कहाँ का न्याय है? तो हम आदरणीय अतुल प्रसाद जी से, माननीय सरकार से, नीतीश कुमार जी से, तेजस्वी जी से हाथ जोड़कर नम्र निवेदन करेंगे कि आप सीटेट वालों को मौका दे दीजिए। ये बच्चों की मांग है, बच्चों की तरफ से। बच्चे चूंकि हमारे पास आते हैं, आपके पास पहुंच नहीं पा रहे हैं, तो ये बच्चे आप ही के हैं और आपने बहुत ज्यादा वैकेंसी दी है, इसके लिए हम लोग सब लोग आपके सदा आभारी रहेंगे। जो काम आपने किया है शायद ही कोई कर सकता है। जो काम नीतीश और तेजस्वी जी की सरकार में हुआ है वो शायद ही कभी हुआ होगा और शायद ही कभी होगा। इतनी वैकेंसी कभी नहीं आई थी, लेकिन थोड़ी सी हड़बड़ाहट को कम करते हुए थोड़ा अगर समय दे दिया जाए, इन बच्चों का भी भला हो जाएगा। बच्चे बहुत ज्यादा मैसेज कर रहे हैं CTET Appearing वाले, क्योंकि सीटेट में पासिंग मार्क्स इतना ज्यादा है कि बच्चे उतना मार्क्स ला ही नहीं पाते हैं, दो से चार परसेंट का रिजल्ट होता है और बच्चे बहुत ज्यादा सीरियस लेते भी नहीं है क्योंकि वैकेंसी पांच साल पर आती है। लेकिन अभी वैकेंसी इतनी जल्दी आ गई और बच्चों को मौका नहीं मिला। आप सिर्फ अपीयरिंग वालों को दे दीजिए एक चांस, और अगर वो सीटेट पास नहीं करते हैं तो उसको आप हटा दीजिएगा, कहीं कोई समस्या नहीं है। अगर वो सीटेट पास नहीं कर पाते हैं, मान लीजिए पंद्रह जनवरी को, इक्कीस जनवरी को उनका एग्जाम है, पंद्रह बीस दिन बाद रिजल्ट आ जाएगा, तो आप उनको हटा दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं। वो ये नहीं कहते कि हम सीटेट पास नहीं है फिर भी हमको रख लिया जाए, वो ये खाली कह रहे हैं कि हमको एक मौका दिया जाए, और मौका तो सबका हक बनता है। इसलिए आदरणीय अतुल प्रसाद जी से और सब लोगों से जो भी सत्ता में बैठे हुए लोग हैं, जो इस पर डिसीजन ले सकते हैं, हाथ जोड़कर नम्र निवेदन है, ये भी बच्चे आप ही के हैं, एक आशा भरी निगाहों से आपकी तरफ देख रहे हैं, तो इस पर आप जरूर सुनिएगा। पिछले बार भी आपने CTET Appearing को मौका दिया था, उस बार सुप्रीम कोर्ट ने वन टू फाइव में बीएड वालों को हटा दिया। इस बार जब सिक्स टू एट में बीएड वालों को बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं, तो आप एक सीटेट भी पास होना जरूरी है, और सीटेट की पास लो बच्चे नहीं कर पा रहे थे क्योंकि उतना सीरियसली नहीं पढ़ पा रहे थे, या कुछ बच्चे अभी अभी बीएड किए हैं, तो जनवरी में एग्जाम हो जाना है, उसका डेट भी आ गया है। तो हम उम्मीद करेंगे कि इस ये वीडियो अगर आप तक पहुंच रही हो तो CTET Appearing वालों को मौका मिले। और सभी गुरुजन से नम्र निवेदन करेंगे कि आप लोग बैच निकालिए, कोई दिक्कत नहीं है, बच्चे खरीद भी रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, और आप उनकी टीचर भी बच्चों की मदद कर भी रहे हैं, लेकिन इन बच्चों की भी सुध ले लीजिए और एक वीडियो छोटा सा जरूर बना दीजिए इनके फेवर में, ताकि इनकी भी थोड़ी सी मदद हो जाए। Thank you very much, love you all, नमस्कार।